एक बार फिर से यहां पर वीविन डिसेना का दिया साथ करनवीर के पीट पर घूंपा छोरा जी हां दोस्तों आपको बता दें कि बिग बोस के घर के अंदर एक पर फिर से शिलपा शिरोड कर ने करनवीर महरा को पूरी तरह से हरा दिया है और एक बार फिर से करन को दोखा द दिया है और वीविन का साथ दिया है जिसको देखकर आपको बता देंगी करनवीर महरा की आंखे तो पूरी तरह से नम हो गई करनवीर तो जहासे फूट फूट कर रोने लगे अंदर ही अंदर करन पूरी तरह से रोते हुए हम सब को नजर आने वाले हैं क्या हुआ है घर के अंदर एक पर फिर से शिलपाने किस तरह से करन को धोखा दे कर यहां पर विविन्ड सेना को बरवन बना दिया है चलिए आपको बताते हैं चैनल पर ने हैं सब्सक्राइब कर लें घंटी के निशान को आप जरूर दबा दें तरह सल आपको उता दें बिग बॉस के गर के जैसा कि आप सब जानते हैं बीते दिन हुआ एक टाइम गॉड का टास्क जिसमें अविनाश ने अपनी पीट पर उठाया हुआ था इशा को और करनवीर ने उठाया हुआ था इडन को और काफी देर तक ये दोनों पीट पर उठा कर चलते रहे क्योंकि यहां पर दोनों को पीट पर उठा कर चलना था जो ठक जाता जो पहले बैठ जाता वहार जाता और दूसरी टीम का इंसान बन जाता टाइम गॉड यहां पर अब आपको बता दें की शिल्पा शिरोड कर को बिग बॉस ने इस टास्क में बनाया था संचालक जिसके बाद करनवीर काफी अदा क्योंकि करनवीर सोच रहे थे कि संचालक तो शिल्पा है वो तो मेरा साथ देगी वो तो मुझे ही यहां पर टाइम गॉड बनने का मोका देगी क्योंकि अगर करनवीर जी जाते तो उसकी पीट पर इडन थी इडन टाइम गॉड बन जाती लेकिन यहां पर आपको बता दे रोडकर है जो टाइमगौड बनने की यहां पर संचालक थी इसने करनवीर को पूरी तरह से हरा दिया करनवीर को rivers से ही बाहर कर दिया और अविनाश को जिता दिया जिसकी वज़ा से अविनाश के कंदे पर जो थी इशा वो बन चुकी है नई टाइम गोड और जैसे ही ऐसा हुआ करनवीर के पैरों के नीचे से तू जमीन ही किस गई करनवीर हैरान रहे और कहने लगे कि शिल्पा एक बार फिर से तुमने मुझे धोका दिया है कसम से बोल रहा हूँ कि इस बार तो मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि तू मुझे एक बार फिर से धोका दे देगी तू ने टाइम गोड टास्क में एक बार फिर से मुझे हरा कर रख दिया जब कि मैं तो जीतने वाला था और जो विनाश है वो हारने वाला था लेकिन तुमने तो अपना असली चाहरा एक बार फिर से दिखा दिया है ऐसे में आपका इसके बारे में क्या कुछ सोचना है कमेंट जरूर करें और लेटस्ट अपडेट के लिए चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें